दिल्ली उच्च न्यायालय ने अभिनेत्री जूही चावला से बुधवार को देश में 5G wireless network स्थापित करने के खिलाफ दायर अपनी याचिका पर एक संक्षिप्त नोट दाखिल करने को कहा है। जूही चावला ने, आपको बता दें, जूही चावला ने देश में 5G wireless network स्थापित करने के खिलाफ सोमवार को उच्च न्यायालय में याचिका दायर की थी। उन्होंने अपनी याचिका में नागरिकों, जानवरों, वनस्पतियों और जीवों पर इस टेक्नोलॉजी के विकिरण प्रभाव संबंधित मुद्दों को उठाया था। न्यायमूर्ति जे आर मिड्डा ने कहा कि वे अपराह्न ढाई बजे तक दो पेज का नोट दाखिल करें और अदालत अपराह्न तीन बजे मामले की सुनवाई करेगी। अदालत ने कहा कि वह याचिका की सुनवाई शुरू करने समेत चावला और दो अन्य याचिकाकर्ताओं की चार अर्जियों पर विचार करेगी। अदालत ने दूरसंचार विभाग का प्रतिनिधित्व कर रहे वकील अमित महाजन को डेढ़ पेज का नोट दाखिल करने की अनुमति दी है, जिससे यह पता किया जा सके कि उस पर सुनवाई की आवश्यकता है या नहीं। न्यायाधीश ने कहा कि बचावकर्ता मेरे नोटिस जारी करने तक सुनवाई के अधिकार का दावा नहीं कर सकते। अधिवक्ता दीपक खोसला के माध्यम से दायर याचिका में कहा गया कि इन 5G योजनाओं से मनुष्यों पर गंभीर अपरिवर्तनीय प्रभाव और पृथ्वी के सभी तंत्रों को स्थायी नुकसान पहुँचने का खतरा है। जूही चावला, वीरेश मलिक और टीना बचानी ने याचिका दायर करके कहा है कि यदि दूरसंचार उद्योग 5G संबंधित योजनाएँ पूरी होती है तो पृथ्वी पर कोई भी व्यक्ति, कोई जानवर, कोई पक्षी, कोई कीट और कोई पौधा इसके बचाव से नहीं बच सकेगा। याचिका में प्राधिकारियों को यह प्रमाणित करने का निर्देश देने का अनुरोध किया गया है कि 5G प्रौद्योगिकी किस तरह से मानव जाति, पुरुष, महिला, वयस्क, बच्चों, शिशु, जानवर और हर प्रकार के जीव, वनस्पति के लिए सुरक्षित है।